भारत की 543 लोकसभा सीटों पर होने वाले लोकसभा चुनाव 2024 से ठीक पूर्व राज्यसभा की छप्पन सीटों पर हुए चुनाव के दौरान उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक के विधायकों द्वारा की गई बगावत के बाद क्रॉस वोटिंग ने हिंदुस्तान की राजनीति में हड़कंप मचाकर रख दिया है, जिसके बाद लोकसभा चुनाव को लेकर पाँच सीटों पर की गई सर्वे में फलौदी सट्टा बाजार ने रातों रात बड़ा उलटफेर करके कई बड़े बड़े नेताओं और मंत्रियों की नींद उड़ाकर रख दी है। सट्टा बाजार द्वारा जारी की गई ताजा सर्वे रिपोर्ट को एक एक कर राज्यवार समझे तो शुरुआत करते हैं देश की राजधानी दिल्ली की सात लोकसभा सीटों से, जहां पर congress पार्टी और आम आदमी पार्टी में गठबंधन भी हुआ है। बावजूद इसके दिल्ली की किसी भी लोकसभा सीट पर congress, आम आदमी पार्टी सहित इंडिया गठबंधन का खाता भी नहीं खुलेगा। सट्टा बाजार ने दिल्ली की सातों की सातों सीटें भारतीय जनता पार्टी के खाते में डाल दी है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार सातों सीटें BJP के खाते में जाएगी। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश राज्य की टोटल चार लोकसभा सीटें हैं, congress पार्टी का राज्य प्रदेश में, बावजूद इसके congress पार्टी सहित अन्य इंडिया गठबंधन का खाता भी हिमाचल प्रदेश में नहीं खुलेगा, जीरो सीटें। तो वहीं हिमाचल प्रदेश की चारों की चारों लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। 25 विधायक होने के बावजूद भी राज्यसभा सीट पर यहां पर जीत दर्ज की थी BJP ने। इसके अलावा चंडीगढ़ की एक लोकसभा सीट है, पंजाब हरियाणा की राजधानी है चंडीगढ़, यहां पर congress पार्टी, आम आदमी पार्टी सहित इंडिया गठबंधन का खाता भी नहीं खुलेगा, चंडीगढ़ की जीरो सीटें दी गई है। तो वहीं चंडीगढ़ की एक सीट पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। चंडीगढ़ की एक ही सीट है और वो भी सट्टा बाजार BJP के खाते में फिलहाल डाल चुका है। इसके अलावा उत्तराखंड राज्य की टोटल पांच लोकसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार congress पार्टी, अन्य और इंडिया गठबंधन का उत्तराखंड में खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें दी गई है उत्तराखंड की जीरो सीटें congress को। तो वहीं उत्तराखंड की पांचों लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। सट्टा बाजार ने उत्तराखंड की पांचों सीटें BJP को सौंप दी है। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश राज्य की टोटल दो लोकसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार अरुणाचल प्रदेश में congress सहित इंडिया गठबंधन का खाता भी नहीं खुलेगा, इनको जीरो सीटें सट्टा बाजार दे रहा है। तो वहीं अरुणाचल प्रदेश की दोनों लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। अरुणाचल प्रदेश की दोनों सीटें सट्टा बाजार BJP के खाते में डाल चुका है। इसके अलावा मणिपुर की दो लोकसभा सीटें हैं। मणिपुर की दोनों ही लोकसभा सीटें काफी हॉट सीट है, काफी चर्चा में रही। इसके बावजूद भी congress सहित इंडिया गठबंधन का मणिपुर में खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें सट्टा बाजार दे रहा है। तो वहीं मणिपुर की दोनों लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक बार फिर से कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार दोनों सीटें BJP के खाते में जा सकती है।
इसके अलावा त्रिपुरा राज्य की टोटल दो लोकसभा सीटें सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार त्रिपुरा में congress सहित इंडिया गठबंधन के सहयोगी दलों का खाता भी नहीं खुलेगा। congress सहित इंडिया गठबंधन को ज़ीरो सीटें त्रिपुरा में तो वहीं त्रिपुरा की दोनों लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। त्रिपुरा की दोनों सीटें सट्टा बाज़ार BJP के खाते में डाल चुका है। इसके अलावा गुजरात राज्य की टोटल 26 लोकसभा सीटें हैं। राज्य के अंदर BJP का राज है। गुजरात की किसी भी लोकसभा सीट पर congress, आम आदमी पार्टी सहित इंडिया गठबंधन का खाता भी नहीं खुलेगा। ज़ीरो सीटें दी गई है तो वहीं गुजरात की 26 की 26 लोकसभा सीटों पर एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। तीसरी बार गुजरात में 26 की 26 सीटों पर BJP कमल खिला सकती है। इसके अलावा rajasthan राज्य की टोटल 25 लोकसभा सीटें हैं। प्रदेश में BJP की सरकार है। congress, आम आदमी पार्टी, अन्य सहित इंडिया गठबंधन का rajasthan की किसी भी लोकसभा सीट पर खाता भी नहीं खुलेगा, ज़ीरो सीटें। जबकि भारतीय जनता पार्टी rajasthan की 25 की 25 लोकसभा सीटों पर एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। भारतीय जनता पार्टी को सट्टा बाज़ार 25 की 25 सीटें दे चुका है। इसके अलावा madhya pradesh राज्य की टोटल उनतीस लोकसभा सीटें हैं। प्रदेश में BJP की सरकार है। congress पार्टी का madhya pradesh में पहुँच करके खाता खुलेगा। congress को एक सीट madhya pradesh की सट्टा बाज़ार दे चुका है। इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी madhya pradesh की 28 लोकसभा सीटों पर एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। सट्टा बाज़ार ने BJP को madhya pradesh की 28 सीटें सौंप दी है। इसके अलावा हरियाणा राज्य की टोटल 10 लोकसभा सीटें हैं। BJP की सरकार है प्रदेश में। congress पार्टी का हरियाणा में खाता ज़रूर खुलेगा। एक सीट हरियाणा की congress को दे दी गई है तो वहीं एक सीट पर जेजेपी को कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान सट्टा बाज़ार द्वारा लगाया गया है। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी आठ लोकसभा सीटों पर हरियाणा के अंदर एक तरफा कब्जा कर सकती है। इसके अलावा कर्नाटक राज्य की टोटल 28 लोकसभा सीटें हैं। राज्य के अंदर congress पार्टी की सरकार है। बावजूद इसके कर्नाटक की सिर्फ़ तीन लोकसभा सीटों पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल हो सकती है। कर्नाटक की तीन सीटें congress को सट्टा बाज़ार दे रहा है। तो इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी कर्नाटक की 25 लोकसभा सीटों पर एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। सट्टा बाज़ार ने 25 सीटें BJP के खाते में डाल दी है। इसके अलावा तेलंगाना राज्य की टोटल 17 लोकसभा सीटें हैं। congress पार्टी का राज्य प्रदेश में congress पार्टी तेलंगाना की 10 लोकसभा सीटों पर एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है सट्टा बाज़ार की ताजा सर्वे के अनुसार। तो वहीं चार सीटों पर टीआरएस और अन्य का कब्जा रहने वाला अनुमान लगाया गया है। इसके अलावा तेलंगाना की तीन लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा तमिलनाडु राज्य की टोटल उनचालीस लोकसभा सीटें हैं। सट्टा बाज़ार की ताजा सर्वे के अनुसार तमिलनाडु में congress पार्टी को नौ लोकसभा सीटों पर कामयाबी हासिल हो सकती है। नौ सीटें congress को दे दी गई है। तो वहीं डीएमके तमिलनाडु की 30 लोकसभा सीटों पर एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। हालाँकि तमिलनाडु में भारतीय जनता पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, BJP को ज़ीरो सीटें दी गई है।
इसके अलावा केरल राज्य की टोटल 20 लोकसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार congress पार्टी केरल की 19 लोकसभा सीटों पर एक तरफा कब्जा कर सकती है। 19 सीटें congress को दे दी गई है, तो वहीं एक लोकसभा सीट पर एलडीएफ को कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। तो वहीं केरल की किसी भी लोकसभा सीट पर BJP का खाता भी नहीं खुलेगा, भारतीय जनता पार्टी को जीरो सीटें दी गई है। आंध्र प्रदेश की टोटल 25 लोकसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार वाईएसआरसीपी को आंध्र प्रदेश में 9 सीटों पर कामयाबी हासिल हो सकती है, तो वहीं टीडीपी 16 लोकसभा सीटों पर आंध्र प्रदेश में एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। तो वहीं congress और BJP का आंध्र प्रदेश में खाता भी नहीं खुलेगा, दोनों ही पार्टियों को जीरो सीटें दी गई है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश की 80 लोकसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार congress पार्टी लोकसभा चुनाव 2024 में यूपी की एक सीट पर कब्जा कर सकती है। इसके अलावा सपा को भी बड़ा झटका, सिर्फ एक सीट दी गई है। इसके अलावा अपना दल दो लोकसभा सीटों पर कब्जा कर सकता है। इसके अलावा आरएलडी को दो सीटें सट्टा बाजार दे रहा है। तो वहीं उत्तर प्रदेश की चौहत्तर लोकसभा सीटों पर BJP एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है, चौहत्तर सीटें BJP को दी गई है। इसके अलावा पंजाब राज्य की टोटल तेरह लोकसभा सीटें हैं, राज्य में आम आदमी पार्टी की सरकार है। congress पार्टी पंजाब की तीन लोकसभा सीटों पर कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। तो वहीं आम आदमी पार्टी छह लोकसभा सीटों पर पंजाब में एक तरफा कब्जा कर सकती है। तो वहीं एक सीट पंजाब की अकाली दल को सट्टा बाजार दे चुका है, एक सीट पर अकाली दल आ सकता है। तो वहीं तीन लोकसभा सीटों पर BJP कमल खिला सकती है, congress के बराबर ही भारतीय जनता पार्टी को तीन सीटें दी गई है। इसके अलावा झारखंड राज्य की टोटल चौदह लोकसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार झारखंड राज्य में congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें। तो वहीं जेएमएम को झारखंड राज्य की एक लोकसभा सीट पर कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान लगाया गया है। इसके अलावा एजेएसयू को भी एक सीट मिलने का अनुमान सट्टा बाजार ने लगाया है। तो वहीं झारखंड राज्य की बारह लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा पश्चिमी बंगाल की टोटल बयालीस लोकसभा सीटें हैं, ममता दीदी का राज है, टीएमसी का राज है, congress पार्टी का पश्चिमी बंगाल में खाता भी नहीं खुला, खेला हुआ। इसके अलावा टीएमसी को इक्कीस लोकसभा सीटों पर पश्चिमी बंगाल में एक तरफा कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान लगाया गया है। तो वहीं पश्चिमी बंगाल की इक्कीस सीटों पर ही भारतीय जनता पार्टी कमल खिला सकती है। इक्कीस सीटें पश्चिमी बंगाल की सट्टा बाजार BJP को दे रहा है। इसके अलावा महाराष्ट्र राज्य की टोटल अड़तालीस लोकसभा सीटें हैं, BJP शिवसेना की सरकार है प्रदेश में। congress पार्टी महाराष्ट्र की सिर्फ दो लोकसभा सीटों पर कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा उद्धव ठाकरे और शरद पवार गुट को बड़ा झटका, सिर्फ दो लोकसभा सीटों पर जीत मिल सकती है।
इसके अलावा एनसीपी अजीत पवार गुट को छह लोकसभा सीटों पर कामयाबी हासिल हो सकती है। इसके अलावा शिंदे गुट वाली शिवसेना को आठ लोकसभा सीटों पर कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान लगाया गया है। तो वहीं महाराष्ट्र में BJP का बड़ा खेला, तीस सीटों पर एक तरफा कमल खिलाने में BJP कामयाब हो सकती है। तो वहीं बिहार राज्य की टोटल 40 लोकसभा सीटें हैं, जेडीयू BJP की सरकार है प्रदेश में, congress पार्टी बिहार की एक लोकसभा सीट पर कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा आरजेडी और लेफ्ट को भी बड़ा झटका, सिर्फ दो सीटें कामयाबी हासिल हो सकती है बिहार में। इसके अलावा जेडीयू और एलजेपी को मिलाकर के टोटल 17 लोकसभा सीटों पर कामयाबी हासिल हो सकती है। वहीं बिहार की 20 लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है, 20 सीटें BJP को दे दी गई है। असम राज्य की टोटल 14 लोकसभा सीटें हैं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है प्रदेश में, congress पार्टी को असम की सिर्फ एक लोकसभा सीट पर कामयाबी हासिल हो सकती है। सट्टा बाजार ने असम की एक सीट congress के खाते में डाल दी है। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी असम की तेरह लोकसभा सीटों पर एक तरफा कब्जा कर सकती है। असम की तेरह सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाती हुई साफ साफ दिखाई दे रही है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर राज्य की टोटल पांच लोकसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार जम्मू कश्मीर की एक लोकसभा सीट पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान लगाया गया है। तो वहीं दो लोकसभा सीटों पर नेशनल कॉन्फ्रेंस को कामयाबी हासिल हो सकती है सट्टा बाजार के अनुसार। तो वहीं जम्मू कश्मीर की दो लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ राज्य की टोटल 11 लोकसभा सीटें हैं, BJP की सरकार है राज्य में। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार छत्तीसगढ़ की एक सीट पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल हो सकती है, एक सीट सट्टा बाजार ने congress को दी है। तो वहीं छत्तीसगढ़ की 10 लोकसभा सीटों पर BJP एक तरफा कमल खिला सकती है। छत्तीसगढ़ की 10 लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान लगाया गया है। इसके अलावा गोवा राज्य की टोटल दो लोकसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार गोवा में congress पार्टी सहित अन्य इंडिया गठबंधन का खाता भी नहीं खुलेगा। इंडिया गठबंधन को जीरो सीटें गोवा, गोवा में दी जा रही है। तो वहीं गोवा की दोनों लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। सट्टा बाजार ने गोवा की दोनों सीटें BJP के खाते में डाल दी है। इसके अलावा उड़ीसा राज्य की टोटल 21 लोकसभा सीटें हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार उड़ीसा की एक लोकसभा सीट पर congress पार्टी का खाता खुल सकता है, एक सीट congress को दे दी गई है। तो वहीं उड़ीसा की नौ सीटों पर बीजेडी को कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान लगाया गया है। इसके अलावा उड़ीसा की 11 लोकसभा सीटों पर BJP एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। अंडमान निकोबार की एक ही लोकसभा सीट है, केंद्र शासित प्रदेश है, वो भी भारतीय जनता पार्टी के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। दादर नगर हवेली भी एक सीट है, यहां पर लोकसभा चुनाव 2024 में भारतीय जनता पार्टी को कामयाबी हासिल हो सकती है, केंद्र शासित प्रदेश है ये भी।
इसके अलावा लक्षद्वीप की भी एक लोकसभा सीट है, केंद्र शासित प्रदेश है, यहां पर अन्य का एक तरफा कब्जा रहने वाला अनुमान सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। इसके अलावा लद्दाख की भी एक लोकसभा सीट है, सट्टा बाजार ने लद्दाख की एक लोकसभा सीट को BJP के खाते में डाल दिया है। इसके अलावा दो तीन अन्य केंद्र शासित प्रदेशों की सात लोकसभा सीटें हैं। इन सात लोकसभा सीटों पर BJP congress का खाता भी नहीं खुलेगा, सभी पर अन्य का कब्जा रहने वाला क्षेत्रीय दल है वो एक तरफा इन सात सीटों पर कब्जा कर सकते हैं। लोकसभा चुनाव 2024 की पांच सीटों के सर्वे को आसान भाषा में समझें तो सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार लोकसभा चुनाव 2024 में congress पार्टी को चौपन लोकसभा सीटों पर कामयाबी हासिल हो सकती है। सट्टा बाजार ने चौपन सीटें congress को सौंप दी है, तो वहीं अन्य का 150 सीटों पर कब्जा रह सकता है। इस अन्य में UPA और NDA दोनों के घटक दल शामिल हैं, BJP congress के सहयोगी शामिल हैं। इनमें से डेढ़ सौ में से 110 सीटें UPA की है, यानी congress इंडिया गठबंधन के जो सहयोगी दल हैं वो 110 लोकसभा सीटों पर कब्जा कर सकते हैं। तो वहीं डेढ़ सौ में से 40 लोकसभा सीटों पर NDA के घटक दल यानी BJP के जो सहयोगी दल हैं वो 40 लोकसभा सीटों पर अन्य के खाते वाली सीटों में से कब्जा कर सकते हैं। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी लोकसभा चुनाव 2024 में तीन सौ उनचालीस प्लस सीटों पर एक एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। फलौदी सट्टा बाजार ने तीन सौ उनचालीस सीटें BJP के खाते में डाल दी है। तो ऐसे में UPA को चौपन सीटें तो congress जीत रही है और 110 सीटों पर इंडिया गठबंधन के जो सहयोगी दल हैं वो जीत रहे हैं। ऐसे में लोकसभा चुनाव 2024 में UPA को एक सीटें मिलने का अनुमान सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। तो वहीं NDA की चर्चा करें तो तीन सौ उनचालीस सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत रही है और 40 सीटें हैं वो BJP के जो सहयोगी दल है वो जीत रहे हैं। ऐसे में तीन सौ उन्यासी प्लस सीटों पर NDA का कब्जा रहने वाला अनुमान है। बहुमत के लिए दो सौ बहत्तर सीटें चाहिए। भारत में केंद्र सरकार की गद्दी पर बैठने के लिए दो सौ बहत्तर सीटें चाहिए, जो निश्चित तौर पर मोदी सरकार के पास जाती हुई दिखाई दे रही है। यानी कि NDA को तीन सौ उन्यासी प्लस सीटों पर जीत दर्ज मिल सकती है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार मोदी सरकार को तीन सौ उन्यासी सीटें मिलने का अनुमान है। ऐसे में फलौदी सट्टा बाजार ने अपनी ताजा लेटेस्ट सर्वे में तीसरी बार प्रधानमंत्री की गद्दी पर नरेंद्र मोदी जी को बैठा दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ही तीसरी बार एक बार फिर से हैट्रिक मार सकते हैं। नरेंद्र मोदी जी ने पीएम गद्दी को लेकर के हैट्रिक मारने का सट्टा बाजार ऐलान कर चुका है। जैसा कि आपने देखा, राज्यसभा की छप्पन सीटों पर हुए चुनाव के दौरान congress, समाजवादी पार्टी सहित कई अन्य विधायकों ने पासा बदलकर भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया, जिसके बाद हिमाचल में congress की सुक्खू सरकार अल्पमत में भी आ गई और जनता जनार्दन ने भी congress सहित इंडिया गठबंधन के सहयोगी दलों को ठुकराते हुए BJP की तरफ एक तरफा रुख कर लिया है, क्योंकि congress सहित इंडिया गठबंधन के विधायकों द्वारा उठाए गए इस कदम के बाद जनता जनार्दन भली भांति समझ चुकी है कि इनको आखिर आना तो BJP के साथ ही है, तो ऐसे में क्यों ना जनता जनार्दन डायरेक्ट भारतीय जनता पार्टी को अपना समर्थन देकर नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री की गद्दी पर ही बैठा दे। सट्टा बाजार द्वारा जारी की गई इस ताजा सर्वे रिपोर्ट के अनुसार ये साफ हो चुका है कि लोकसभा चुनाव 2024 में भारतीय जनता पार्टी एवं BJP के सहयोगी दल तीन सौ उन्यासी प्लस सीटों पर जीत दर्ज करने में कामयाब हो सकते हैं। सबसे बड़ा उलटफेर महाराष्ट्र राज्य में देखा गया है, जहां BJP ने एक तरफा कमल खिलाने के लिए जो रणनीति तैयार की थी उसका परिणाम भारतीय जनता पार्टी को मिलता हुआ साफ-साफ दिखाई पड़ रहा है। उसके बाद पंजाब में भी BJP और congress तीन-तीन सीटों पर जीत दर्ज कर सकती हैं। जहां congress का धड़ा काफी मजबूत था, वहां भाजपा अपने पैर जमा रही है। इसके अलावा पश्चिमी बंगाल में भी टीएमसी को कड़ी टक्कर देते हुए भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाती हुई दिखाई पड़ रही है। ऐसे ही अनेकों राज्यों में BJP ने जीत का परचम लहराते हुए congress सहित इंडिया गठबंधन को बहुत बड़ा झटका लोकसभा चुनाव 2024 से ठीक पूर्व दे दिया है। खैर, सट्टा बाजार द्वारा जारी की गई सर्वे रिपोर्ट पर आपके क्या विचार हैं? कौन सी पार्टी कितनी सीटों के साथ प्रधानमंत्री गद्दी पर कब्जा कर सकती है और भारत का अगला प्रधानमंत्री कौन होगा? इस पर आप अपने विचार में कमेंट बॉक्स में बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो जरूर करें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली बड़ी अपडेट, अगली न्यूज, अगली खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।